साथियों, आप सब कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप सब रब्बे काबा की अमान में होंगे। आज हम इजराइल फिलिस्तीन के बारे में बहुत सारी जानकारी लेकर हाजिर हैं। हमेशा की तरह ब्रेकिंग न्यूज़, बड़ी खबरों के बाद वॉर लवर बाइडेन और नेतन्याहू, इस विषय पर एक बेहतरीन एनालिसिस। तो बने रहे हमारे साथ आखिर तक। आप देख रहे हैं SD24। ताइवान और चाइना के बीच जंग के आसार। चीन ने ताइवान के आसपास 32 मिलिट्री एयरक्राफ्ट तैनात किए। अमेरिका ने यूनाइटेड नेशन में इमीडिएट सीज फायर के लिए प्रस्ताव मसौदा पेश किया। उधर ऋषि सुनक ने भी इमीडिएट सीज फायर की मांग की। यूएस मिलिट्री एक्सपर्ट ने कहा, ईरान, रूस, चाइना में गहरे रिश्ते पश्चिम और संयुक्त राज्य अमेरिका के लिए खतरे की घंटी है। ब्रिक्स ने मिडल ईस्ट से तेल व्यापार निपटान के लिए अमेरिकी डॉलर का इस्तेमाल बंद करने का आह्वान किया। अब खतरे में डॉलर। फ्रांस के बाद अब कनाडा ने इजराइल को हथियार एक्सपोर्ट पर लगाई पाबंदी। SD24 News को फाइनेंशियल सपोर्ट करने के लिए शेख यूसुफ साहब समेत उन सभी मान्यवरों का शुक्रिया जिन्होंने छोटे बड़े अमाउंट से सपोर्ट किया। कब्जे वाली इजराइल डकैत फोर्स ने अलशिफा अस्पताल से 160 फिलिस्तीनियों को अगवा किया, जिनमें एक मेडिकल टीम भी शामिल है, जिसमें doctor Nihad Abed, doctor Munis Muhsin, senior nurse Rohi Labban, nurse Kamal Kishko, orthopaedic team के डॉक्टर मुराद अलकुका और नर्स योसेफ अबो शामिल है। इजराइल जो कर रहा है उसे जंग नहीं बल्कि इसे डकैती कहते हैं, फिरौती कहते हैं। डाकू को कुछ नहीं मिला तो वो लोगों को किडनैप कर लेते हैं, फिर उसके बदले में फिरौती मांगते हैं। नेतन्याहू भी वही कर रहा है। नेतन्याहू इंटरनेशनल डकैत के साथ भूमाफिया भी है। अमेरिका के पाले हुए डाकू ने अब तो हद कर दी। कई कहानियों में आपने सुना होगा, डाकू पालने वालों को डाकू इतना महंगा पड़ता है कि पालने वाला खुद सुपारी देकर उसे मरवाने पर मजबूर हो जाता है। आज यही हालात अमेरिका की हो चुकी है। 3 बार संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में फिलिस्तीनियों के नरसंहार के लिए वीटो के नाम से जिस अमेरिका ने 3 बार हाथ उठाकर नेतन्याहू को हरी झंडी दिखाई थी, अब वही नेतन्याहू अमेरिका के सर पे चढ़कर तांडव करने लगा, जिसके बाद बाइडेन के गर्दन में तकलीफ होने लगी और कुर्सी खतरे में पड़ गई। इसके साथ ही लोगों के पास बाइडेन की बची-खुची इज्जत भी खत्म हो गई। लोग बाइडेन के सामने खड़े होकर ऐसा व्यवहार करने लगे जिसकी वजह से उन्हें कई बार शर्मिंदा होना पड़ा। साथ ही कुर्सी खतरे में पड़ गई। यही वजह है अमेरिका ने खुद ही यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में इमीडिएट सीज फायर के लिए प्रस्ताव दाखिल किया। अब अमेरिका को पता चला कि फिलिस्तीनियों का नरसंहार उसके लिए कितना घातक साबित होने जा रहा है। इसके साथ ही भारतीय नस्ल के कट्टर सनातनी बरतानिया प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने भी इमीडिएट सीज फायर की मांग की है।
जंग किसे कहते हैं? आमने सामने लड़ाई उसे जंग कहा जाता है। फिलिस्तीन में जो इजराइल कर रहा है, वह जंग नहीं, बल्कि खुला नरसंहार है। वह भी ऐसा नरसंहार जिसने पिछले हज़ार सालों के नरसंहारों का रिकॉर्ड ब्रेक कर नंबर एक पर आ गया। दुनिया ने मंगोलों का नरसंहार देखा, मुसोलिनी का नरसंहार देखा, कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव पोल पॉट और हिटलर का नरसंहार देखा। लेकिन इन नरसंहारों से दस गुना ज़्यादा खतरनाक बर्बर नरसंहार फिलिस्तीनियों का नरसंहार है। फिलिस्तीनियों के इलाज के लिए तैनात नेतन्याहू के मित्र राष्ट्र ब्रिटेन के एक डॉक्टर ने इंटरव्यू में कहा कि इसराइली सेना ज़िंदा बच्चों की हड्डियाँ तक जला देती है।
Devastating burns in small children. One child that I'll never forget had burns so bad you could see her facial bones. We knew there was no chance of her surviving that, but there was no morphine to give her.
यमनी सशस्त्र बल हौथियों ने लाल सागर में अमेरिकी माडो जहाज़ को कई एंटीशिप मिसाइल से निशाना बनाया। दक्षिणी कब्जे वाले फिलिस्तीन में उम्म अल रशरश के इलाके इलाट में इजरायली ठिकानों पर कई क्रूज मिसाइलें दागी। अल कस्साम ब्रिगेड ने गजा शहर में अलशिफा अस्पताल के आसपास अल यासीन रॉकेट से सात आईडीएफ सैन्य वाहनों को निशाना बनाया। इन हमलों में आठ इबलीस स्विच्ड ऑफ़ हो गए। अलकुद्स ब्रिगेड, अल अक्सा शहीद ब्रिगेड, मुजाहिदीन ब्रिगेड ने नॉर्थ सेंट्रल इलाकों में नेटजारिम के वेस्ट में आईडीएफ सैनिकों के झुंड पर कई रॉकेट दागे। अलशिफा मेडिकल कॉम्प्लेक्स के आसपास टेंडेम और आरपीजी गोले के साथ दो सैन्य वाहनों को निशाना बनाया और मशीनगनों का इस्तेमाल करते हुए इजरायली इबलिसों के साथ खतरनाक झड़प हुई। इन सभी एक्टिविटीज़ में तकरीबन चौदह इबलीस स्विच्ड ऑफ़ हो गए। मुजाहिदों के हमलों से पैंट में पेशाब कर आईडीएफ के कायर सैनिक तुलकारिम भाग गए और वहाँ आम लोगों पर हमले शुरू कर दिए हैं। इजरायली जेनोसाइड फोर्स आज भी तुलकारेम में बड़े पैमाने पर नरसंहार कर रही है। नरसंहार के लिए दर्जनों वाहनों और बुलडोजरों के साथ नूर शम्स कैंप पर हमला करने के बाद इलाके को घेर लिया है। इजरायली सेना ने शहर के थाबेट सरकारी अस्पताल के आसपास भी हमला कर दिया है। ये सेना वहाँ जाकर हमला करती है, जहाँ हमास के मुजाहिद नहीं होते। परसों अल शिफा अस्पताल पर हमलों के बाद अल कस्साम ब्रिगेड के जवान उस इलाके में आकर इजरायली सैनिकों को उनकी औकात दिखा दी। फिर डायपर फोर्स वहाँ से तुलकारिम भाग गई। अब वहाँ आम लोगों को निशाना बना रही है। हिजबुल्लाह कहाँ पीछे रहेगा? बिरकट रीशा और उसके आसपास आईओएफ सैनिकों की तैनाती को निशाना बनाया। इसके साथ ही अल मलिकिया साइट तहत हिल के आसपास एक आईओएफ सैन्य बल को निशाना बनाया और एक फौजी गाड़ी की धज्जियाँ उड़ा दी। ब्रानिट साइट के दक्षिण में झारिट बस्ती, रुवेसैत अल आलम और अल मर्ज साइट को तोपखाने के गोले से निशाना बनाया।
आपको याद होगा पिछले कई वीडियो में हमने कहा था कि दुनिया बदल रही है और इस बदली दुनिया के लीडर मिडिल ईस्ट के मुस्लिम होंगे, जो अगला सुपर पावर तय करेंगे। लेकिन उर्दू नाम वाले लोग यहूदियों के गोदी में बैठे यूट्यूबर्स के फैलाए हुए जहर का शिकार होकर अरब मुल्कों को खूब गरियाते रहे और आज भी गरियाते दिखाई देते हैं। हालांकि भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश जैसे मुल्कों के सौ फ़ीसद मुसलमानों को पता है कि नेशनल और इंटरनेशनल मीडिया पर यहूदियों का कब्जा है। हम बस इतना जानते हैं कि रब्बे काबा ने कुरान करीम में इबादत से ज़्यादा बार सब्र और हिकमत का जिक्र किया है, लेकिन उर्दू नाम वालों में ना सब्र है ना हिकमत। उर्दू नाम वाले मुसलमानों में नब्बे फ़ीसद लोग जज्बात से भरे पड़े हैं, इसीलिए पिछले सौ साल से तरक्की में ज़ीरो है, सब्र और हिकमत नदारद है। मैं आज वादा करती हूँ और चैलेंज करती हूँ, जितने लोग कमेंट में मुझसे बदतमीज़ी करते हैं और दिन रात मिडिल ईस्ट के लोगों को गिराते हैं, 2024 के आखिर तक वहां जाकर उन यूट्यूबर्स की वॉट लगा देंगे जिन्होंने इन्हें गलत जानकारी देकर गुमराह किया, लेकिन तब तक देर हो चुकी होगी। दैट्स ऑल। अब पेश है युद्ध प्रेमी यानी वॉर लवर राष्ट्रपति बाईडेन और नेतन्याहू की खून भरी सियासत पर एक रिपोर्ट। उसके बाद जानेंगे पाकिस्तानी आर्मी अफसरों का अमेरिकी आर्मी के सामने मुजरा।
اللهم أنزل رحمتك على أهلنا في غزة. اللهم فرج كربهم واجبر واجبر كسرهم واحفظ ضعفهم. اللهم إن أطفالهم جوعى فأطعمهم.
ये बात आधी दुनिया, दुनिया के सभी लीडर और जियोपॉलिटिक्स एक्सपर्ट बहुत अच्छे से जानते हैं कि राष्ट्रपति बाईडेन और नेतन्याहू दोनों को लड़ाई, खून खराबा बहुत पसंद है। ये युद्ध प्रेमी यानी वॉर लवर नेता हैं। रूस ने इन दोनों नेताओं के दौर में यूरोप और मिडिल ईस्ट में लड़ाई शुरू करके जियोपॉलिटिक्स में भूकंप लाकर इन दोनों नेताओं के राजनीतिक सफ़र को इतिहास में ज़ीरो कर दिया। बाईडेन को भी इस बात का एहसास हो गया कि अमेरिका का बीस फीसद टैक्स मनी इसराइल को जाता है। बावजूद इसके इसराइली सरकार की नींव और सिक्योरिटी फ़िलिस्तीनी मुजाहिदों से कई गुना कमज़ोर है। अमेरिका और यूरोप को अंदर ही अंदर चिंता खाई जा रही है कि इसराइल अब उस इलाके को भी खो देगा जिसने नाजायज़ तौर पर कब्जा कर रखा है, और अगर सीधे तौर पर हमास के साथ हर महाज पर जंग शुरू हो जाती है, इजरायली फूस का छप्पर धुआं बनकर हवा में उड़ने देर नहीं लगेगी। हालांकि America is the main power in the world जिसने यूक्रेन और इसराइल को एक किलिंग मशीन में बदल दिया है, मगर अमेरिका यूरोप, यूक्रेन और इसराइल के साथ मिलकर लड़ने को तैयार नहीं है, क्योंकि चीन और रूस की बढ़ती इंटरनेशनल पावर और मिडिल ईस्ट के मुजाहिदीन दुनिया में अमेरिकी सेना को आसानी से निशाना बना रहे हैं।
अमेरिकन और यूरोपीय लोग सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद पहली बार किसी दूसरे देशों के मुकाबले में ज़्यादा डरे हुए हैं। इन लोगों को एहसास हो गया है कि इस लड़ाई से दुनिया की जियोपॉलिटिक्स बहुत तेज़ी से बदल गई है और मिडिल ईस्ट, ईरान, तुर्की वगैरह के सभी नेता आपस में बात कर पिछले छह महीनों से चुप हैं, मतलब किसी बड़े प्लान पर काम कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि इस लड़ाई से बदले जियोपॉलिटिक्स का डर France, Italy, Greece, England, Germany या डच नेताओं को नहीं है, बल्कि बिजनेस समुदाय की बड़ी बड़ी कंपनियां जैसे गोल्डमैन सैक्स, गूगल, याहू ने डर से अपने स्टाफ को ईमेल किया और मजलूमों के लिए हमदर्दी का इजहार किया। और कुछ कारोबारी नेताओं ने, जैसे फ्रांस की लग्जरी कंपनी कार्टियर ने कुछ भी नहीं कहने का फैसला लिया, क्योंकि इनका लग्जरी सामान मिडिल ईस्ट में बिकता है। किसी के पास आधुनिक हथियार का घमंड है तो किसी को तेल और गैस के पैसा का घमंड है। आधुनिक हथियारों से ज़्यादा ताकत तेल, गैस और इन्वेस्टमेंट की है, जिसका पचहत्तर फीसद हिस्सा मिडिल ईस्ट का है। अब जानते हैं अमेरिकी सेना के सामने पाकिस्तानी सेना का मुजरा। इस बीच एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जहां अमेरिकी सेना के सामने पाकिस्तानी सेना मुजरा करती हुई साफ दिखाई दे रही है। इस वीडियो को हजारों लोगों ने शर्मनाक बताया, लेकिन बेशर्म पाकिस्तानी फौज को मुजरा करते हुए शर्म नहीं आ रही है। आपको बता दें कि यह सेना वही है जिसने पाकिस्तानी प्रधानमंत्री इमरान खान को गिरफ्तार किया था और पाकिस्तान के मामलों को कंट्रोल करती है। इस्लाम के नाम पर बने पाकिस्तान ने दुनिया भर में मुसलमानों की नाक कटवा कर रख दी है और दुनिया भर में इस्लाम को बदनाम कर दिया है। मुफ्ती तारिक मसूद के मुताबिक यहाँ अदालतें खुला और तलाक देती है। सवाल उठाता है, फिर शौहर किस काम में आता है? पाकिस्तानी हुकूमत और पाकिस्तानियों को सीधी राह पर लाने के लिए अल्लामा इकबाल से लेकर डॉक्टर इसरार अहमद तक कई हस्तियों ने अपनी ज़िंदगियां लगा दी हैं, लेकिन पाकिस्तानी सीधी राह पर आए न सीधी हुकूमत कायम कर सके। आज सबसे ज़्यादा लिबरल मुनाफिक सरकार पाकिस्तान की है, जो अमेरिका के इशारों पर नाचती है और उसी सेना के सामने मुजरा करती है। तो ये थी आज की अपडेट। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी ही चुनिंदा और हक बात के साथ। तब तक के लिए फ़ी अमानिल्लाह। आप देख रहे हैं social democratic news S D twenty four.